Hello friends, welcome to GK study. तो आपने जो है वो क्लर्क डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी का एग्जाम जरूर दिया होगा और हाई कोर्ट की तरफ से निकला था, और इसके अगर आपने रिजल्ट अभी तक चेक नहीं किया है तो मैं आपको बता दूं कि रिजल्ट इसका आउट हो चुका है। Roll number wise overall result भी यहां पर दिया गया है, उसके साथ साथ कट ऑफ भी यहां पर बताई गई है। तो मैं कट ऑफ भी डिस्कस करूंगा, क्लर्क की भी, साथ साथ प्रोसेसर सर्वर की भी। तो ये रोल नंबर वाइज रिजल्ट है जिसमें हर एक रोल नंबर का रिजल्ट दिया गया है, चाहे वो पास है कि नहीं है, चाहे उसके 25 मार्क्स हैं या कितने भी मार्क्स हैं। तो यहाँ पर सारा चीज जो है वो आपको देखने को मिलेगी, ताकि आप अच्छे से चेकआउट कर पाओ कि आपकी कमी जो है वो कहां पर रह गई। आपको ये ना हो कि मेरे मार्क्स जो है वो यहाँ पर नहीं बताए गए। तो यहाँ पर अगर आपके 10 भी हैं, 20 भी हैं, 50 भी हैं, 100 भी हैं, तो सारे मार्क्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है। बट यहाँ पर ये नहीं है कि ये सिलेक्शन जो है वो सबकी हुई है। तो यहाँ पर हम Cut Off Marks डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको इस रिजल्ट को चेकआउट करना है तो आप टेलीग्राम पर जाकर जो है हम सारी पीडीएफ थोड़ी देर बाद शेयर कर देंगे, आप वहां पर जाकर जो है वो चेकआउट कर पाओगे, ठीक है। अब यहां पर बात करते हैं क्लर्क के बारे में। सबसे पहले कि क्लर्क की जो आपकी कट ऑफ गई है वो कितनी गई है और Merit List जो है वो कैटेगरी वाइज कैसी है। तो सबसे पहले तो 18/12/2022 को इसका एग्जाम हुआ था। अब यहाँ पर अगर बात करें पहले जर्नल की, तो जर्नल के जो Cut Off Marks हैं वो 68 है, ठीक है, यानी कि 68 और उससे ऊपर जितने भी कैंडिडेट है वो सिलेक्ट है। और टॉप स्कोर जो है वो 86 यहां पर किया है जिसने भी किया है, ठीक है। 1 से 17 नंबर तक पेजेस पर आप जो है वो देख सकते हैं जनरल की। एससी की बात करें तो Cut Off Marks आपके 63 है और उसके बाद टॉप स्कोर जो है वो 79 है। एसटी की बात करें तो Cut Off Marks यहां पर जो है वो 65 है और टॉप स्कोर जो किया है वो 75 किया है। अदर बैकवर्ड क्लासेस की बात करें ओबीसी की, तो Cut Off Marks यहां पर 63 है और जो टॉप किया है, ठीक है, वो 79 मार्क्स वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पर ऑर्थो पीएच की बात करें तो Cut Off Marks यहाँ पर 46 है, टॉप पर के जो है वो 67 है। और ईडब्ल्यूएस में अगर बात करें तो Cut Off Marks यहाँ पर 66 है और जो टॉपर है उसके 80 है। तो ये पूरा आपका Cut Off Marks है जिसमें जनरल के अड़सठ, एससी के तिरसठ, एसटी के पैंसठ, ओबीसी के तिरसठ और उसके बाद ऑर्थो पीएच के छियालीस और ईडब्ल्यूएस के छियासठ जो है वो गए। यहाँ पर पेजेस नंबर भी दिए गए हैं कि अगर आप किसी कैटेगरी में हो, मतलब जब आप रिजल्ट चेक करोगे वो आप ओबीसी से हो तो डायरेक्टली सताईसवें पेज नंबर से जो है वो आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। जैसे आशीष कुमार पहले है, ठीक है, तो फादर नेम बालकृष्ण है, तो यहाँ पर 86 मार्क्स जो है वो इनके हैं। उसी उसी लाइन में फिर 85 है, 82 है, 82 है, कईयों के जो है वो सेम सेम है, 80, 81 है, ठीक है, फिर 80 है यहाँ पर। फिर आप देखोगे 79 जो है वो यहाँ पर है, फिर 78 है, बहुत सारे मतलब कैंडिडेट के सेम है, फिर 77 है। तो इस तरीके से जो है वो कट ऑफ आपकी डिसाइड की गई है, ठीक है। तो ये आप अच्छे से चेकआउट कर लीजिएगा। मैंने आपको बता दी कि किस तरीके से जो है वो यहाँ पर चेक आपको चेक करना है। टेलीग्राम पर आप ऑफिशियल GK STUDY सर्च कीजिएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लीजिएगा, आपको वहां पर पूरी पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर अपना रोल नंबर जो है वो देख सकते हो कि कितने मार्क्स आपके बने हैं, ठीक है। वैसे पहले दूसरे वाले लिस्ट में चेक कर लीजिएगा, फिर आपको पता लग जाएगा कि आपके इस लिस्ट में नाम है कि नहीं है, ठीक है। बात करें अगर प्रोसेसर सर्वर के बारे में, तो प्रोसेसर सर्वर जो आपका एग्जाम हुआ था वो भी उसी दिन हुआ था। अब इसमें अगर बात करें जनरल की कैटेगरी की, तो यहां पर Cut Off Marks 42 है और टॉप स्कोर जो है वो 48 है, ठीक है जी। शेड्यूल एससी की बात करें तो 42 Cut Off Marks हैं, 47 जो है वो टॉप है। एसटी की बात करें 43 Cut Off Marks है और जो आपके टॉप स्कोर है वो 47 है। ओबीसी की बात करें 41 Cut Off Marks है, 47 जो है वो आपके टॉप स्कोर है। और ऑर्थो पीएच की बात करें 33 आपके Cut Off Marks हैं और 41 जो है वो टॉप स्कोर है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन की बात करें 43 जो है वो Cut Off Marks हैं और आपके जो टॉप स्कोर है वो 46 है, ठीक है। और इसी तरीके से आप रिजल्ट को चेकआउट कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर दिया गया हरीश कुमार, कश्मीर सिंह, ठीक है, 48 और दो बंदे जो है वो उनके 48 मार्क्स हैं, ठीक है। उसी तरीके से सो ऑन आपको जो है वो मार्क्स आप चेकआउट कर सकते हैं। बट इसका भी रिजल्ट रोल नंबर वाइज दिया गया है, वहां पर आप पहले देख लीजिएगा कि आपके मार्क्स कितने हैं, उसके हिसाब से आप जो है वो यहां पर आपको पता है पहले आपने आंसर की वगैरह देखी है कि भाई मेरे इतने मार्क्स बन रहे हैं, तो आप जो है वो डायरेक्टली Merit List भी चेकआउट कर सकते हैं। तो इसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा अगर आपने एग्जाम दिया है, ठीक है। टेलीग्राम पर आपको जो है वो मिल जाएगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।